बासी रोटी आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपोर्टेंट और एक विज्ञानिक बात बताता हूँ आपने देखा होगा कि जिन लोगों के पास ज्यादा पैसा है वो लोग बिमारियों से ज्यादा ग्रसित हैं और जिन लोगों के पास पैसा कम है उन लोगों के पास बीमारियां भी कम हैं इन दोनों के बीच का ये जो अंतर है पैसों को लेकर शायद ये बीमारियों के बीच का भी उतना ही अंतर है क्योंकि हमारे पास जितना पैसा है उतना ही हमारा लाइफ स्टाइल चेंज हो जाता है हम एक चीज अपने पैसों के दम पर जरूर करते हैं ताजा खाना खाते हैं और हर चीज ताजी खाते हैं ताजा खाया अगर कुछ बच गया तो उसे फैक दिया हमने रोटी बनाई शाम को 4-5 रोटी अगर बच भी गई तो सुबह किसी जानवर को खिला दिया और यहीं पर हम सबसे बड़ी गलती करते हैं आयरुवेद के अमसार बासी रोटी खाने के बहुत से फायदे हैं और गरीब लोग कभी ऐसा नहीं करते गरीब लोग बची हुई रोटी को भी खाते हैं क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो रोटी को फेक सते हैं वो अगर कोई खाना बच भी जाए तो उसे सुबह खा लेते हैं और यहीं पर वो कहीं न कहीं एक अच्छी चीज ज़रूर कर देते हैं आज का विज्ञान भी कहता है कि बासी चीजें खाने के फायदे हैं वो भी गेहूं की बनी हो तो हर बासी चीज का फायदा नहीं होता आज हम आपको गेहूं की बनी हुई बासी रोटी खाने के फायदे बताएंगे ऐसे फायदे जिसे जानकर आप एतना हैरान होंगे कि आप सोचेंगे कि आज तक इतनी रोटियां जो हमने फेक दी क्यों फेकी आज मैं आपको बताता हूँ बासी रोटी को अगर सुबह खाली पेट खाये जाए तो क्या फायदा होगा जब आप रात को रोटियां बनाते हैं तो कुछ बच जाती हैं सुबह हम इने फेक देते हैं या जानवर को डाल देते हैं आज से ऐसा मत कीजिए आपको उन बासी रोटियों को सुबह खाना है सुबह खाली पेट खाना कैसे है? सुबह उठकर उन बासी रोटियों को दूद में डुबो दीजिए पांच मिनट के बाद उस रोटी का आपको सेवन करना है दूद को गर्म नहीं करना, दूद के अंदर चीनी नहीं मिलाने सिर्फ फीका दूद और वो भी बिना गर्म किये खाली पेट उस रोटी को खाते हैं, उसके जो फायदे होंगे आप हैरान हो जाएंगे जानकर सबसे बड़ा फायदा डायविटीज में है दोस्तों डायविटीज आज के समय की बहुत बड़ी बिमारी है डायविटीज को कंट्रोल करने के लिए हम दवाईयां खाते हैं और ये दवाईयां आपके लिवर, आपके पैंक्रियाज, आपके किड्नी पर एफेक्ट करती है हम आपको बता दें कि आप अगर हर रोज डायविटीज की दवाई खाते हैं तो आने वाले 10 सालों में आपका शरीर खोखला हो जाता है। कुछ लोगों को ये लगता है कि शायद वो डायविटीज के कारण होता है, लेकिन नहीं, ये डायविटीज के कारण नहीं होता, ये होता है आपके दवाईयां खाने की वज़ा से। इसलिए जो लोग डायविटीज की दवाई खाते हैं, दस साल बाद उनका शरीर किसी काम का नहीं रहता। प्लीज, आप डायविटीज के केस में दवाई मत खाईए। डायविटीज के केस में आप गेहूं की बासी रोटी खाईए। ये बासी रोटी इतनी ताकतवर है, ये आपकी डायविटीज को कंट्रोल करेगी और जड़ से खत्म कर देगी सिर्फ दो से तीन महीनों में। हर रोज बासी रोटी खाने से डायविटीज खत्म हो जाती है। हाई बलड प्रेशर के रोगी भी हर रोज दवाई खाते हैं। तो डॉक्टर आपको उसका कारण क्यों नहीं बताता है डॉक्टर आपको क्यों नहीं बताता कि आपका खून गाड़ा है सुबह खाली पेट पानी प्यो वो आपको ये कहेगा अच्छा हाई बीपी है तो ये गोली खालो क्योंकि अगर आपको उसने ये बता दिया कि high BP का कारण क्या है तो उसकी डॉक्टर की दुकान बंद हो जाएगी फिर डॉक्टर के पास कौन जाएगा तो डॉक्टर ये चीज बताता ही नहीं है लेकिन हम आपको बता रहे हैं कि high BP का केस बहुत आसान होता है हाई बीपी में सिर्फ आपको खाली पेट बासी रोटी का सेवन करना है और कुछ नहीं सुबह खाली पेट गेहूं की बासी रोटी दूद में डूबो कर खाओ हाई बीपी की प्रॉबलम एक महीने में खत्म और उसके बाद हर रोज सुबह उठते ही 4-5 गिलास पानी पीओ हर रोज खाली पेट पानी पीओ हाई बीपी कभी नहीं होगा सच मानगे हाई बीपी की प्रॉबलम में सुबह खाली पेट भर पेट पानी पीजिये हाई बीपी की प्रॉबलम जड़ से खत्म हो जाएगी सुबह उठकर बासी रोटी को दूध में डूबो कर खाओ आपको कभी भी पेट से संबंदित कोई समस्या नहीं होगी इतना ही नहीं ये बासी रोटी वजन को भी कम करती है वजन पढ़ने से सभी परेशान है हम क्या करें वजन बहुत पढ़ गया हम एक्सरसाइज नहीं कर सकते जिम नहीं कर सकते टाइम नहीं है कोई बात नहीं सुबह उठो बासी रोटी खाओ दूध में डूबो कर आपका व को खाईए और शरीर को स्वस्थ रखिए आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे पेज को फॉलू करना ना भोलें अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें धन्यवाद